तो टॉप फ्लोर पर सबसे ऊपर में हमारी एक फल वाली सब्जी होगी, मतलब फल वाली एक फसल होगी। ये स्ट्रक्चर पर एक लता वाली फसल होगी, इसके नीचे सरफेस पर एक पत्ती वाली सब्जी होगी और इसके नीचे स्पेस पर कंद वाली होगी। मतलब हम मिट्टी के अलग अलग परत का इस्तेमाल कर रहे हैं। जमीन के सरफेस पर पत्ती वाली सब्जी की जड़ें हैं, उसके नीचे हमारी कंद वाली सब्जी की जड़ें हैं, उसके नीचे ये लता वाली सब्जी की जड़ें हैं और उसके नीचे हमारी फल वाली सब्जी की जड़ें हैं।
एक तो इन्होंने कहा कि इसके दोनों तरफ से लत्ता चढ़ाएंगे, तो पोल के बीच में हम एक फसल लेंगे जो कि एक मीटर तक की होती है और जो कि दो तीन साल, चार साल, पाँच साल तक फल सकती है। जैसे कि बैगन है या मिर्च है, टमाटर है या भिंडी है।
भिंडी
भिंडी है।
तो अब मान लीजिए कि एक लाइन हमने मिर्च का कर दिया है, एक टमाटर का कर दिया है, वो वो भी आता रहेगा।
हाँ हाँ हाँ, भिंडी हो गया।
सब जो पूरा स्ट्रक्चर है ये पूरा मल्टी लेयर फार्मिंग हम इसको बोलते हैं। और बेसिकली मल्टी लेयर फार्मिंग का मीनिंग ये है कि जैसे कम जगह में ज़्यादा लोगों को रहने के लिए हम एक के ऊपर एक फ्लैट बना लेते हैं, ठीक उसी तरह से कम जगह पड़ने पर छोटी से खेत में एक के ऊपर एक फसल उगाने के कॉन्सेप्ट को मल्टी लेयर बोलते हैं। ये दो हज़ार चौदह में हम लोगों ने सागर में ये इसका कॉन्सेप्ट तैयार किया और पूरे देश में जाके लोगों को जागरूक कर रहे हैं इसके पीछे और बता रहे हैं। तो हज़ारों मॉडल अभी पूरे देश दुनिया में खड़े हो गए हैं और काफ़ी पॉपुलैरिटी इस मॉडल ने हासिल की। देश के प्रधानमंत्री ने भी इसको अप्रिशिएट किया। इस मॉडल में हम लोग करते क्या है कि बांस का और घास का दो चीज़ों का सहारा लेके और वायर का सहारा लेके एक ऐसा वातानुकूलित घर बनाते हैं। आज मौसम का जो बदलाव है वो बुरा असर डाल रहा है खेती पे, क्लाइमेट चेंज, तो उसके कारण जो छोटे पौधे होते हैं, सब्जी वाले पौधे होते हैं, उन पर मौसम का बुरा असर पड़ता है और वो तेज़ गर्मी में झुलस जाते हैं, तेज़ ठंडी में पाले में बैठ जाते हैं, तेज़ बारिश में गल जाते हैं। तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये एक ढांचा है और चार फसलों को उगाने के लिए भी ये ढांचा है।
अच्छा।
इसमें हम पाँच बाई छः पर ये पोल की सेटिंग करते हैं। फिर इन पोलों को बॉर्डर के बैम्बू से ये सीधा स्ट्रेट आखिरी तक कॉर्नर तक चारों तरफ बीम के माफिक जोड़ देते हैं। फिर ये वाले मोटे वायर से ये लाइन के सारे बैम्बुओं को जोड़ देते हैं और फिर उसके बाद जो है ना ये वायर से इसको जाला बुन देते हैं। जाला बुनने के बाद ये कोई भी आपके पास जो भी नदी में घास है, खेतों में मेड़ों पर खरपतवार है, कांस है, बहुत सारे अलग अलग तरह की घास है, उनको ऐसे पतला पतला करके तो फैला देते हैं। जैसे हमने ये यहाँ पे फैलाया, ये क्या होता है कि ये ऐसे फैलाते हैं कि पचास परसेंट धूप आए इससे और पचास परसेंट छाया बन जाए। अब क्या करेंगे हम कि ये जो दो बैम्बू हैं, इन दोनों बैम्बुओं के बीच में रास्ता निकालेंगे डेढ़ फीट का, और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये बेड हो जाएगा और ये बेड के सेंटर में आ जाएगा बैम्बू। तो इस बेड पर हम छह छह इंच के अंतर से दो दो इंच की गहराई से पहले कंद वाली फसल को नीचे लगा देंगे, फिर उसके सरफेस को ढक के, मतलब कंद वाली फसल लगा के उसके सरफेस को ढक देंगे, उसके ऊपर पत्ती वाली सब्जी बो देंगे, मेथी, पालक, धनिया, चौलाई, इस तरह का छोटा छोटा जो समय में होने वाला है। और उसको बोने से दो फायदे होंगे, एक तो पचास परसेंट धूप ये रोक ले रहा है, पचास परसेंट धूप नीचे आ रहा है, तो पचास परसेंट धूप से नीचे की वेजिटेबल बहुत अच्छे से ग्रो कर रही है, क्योंकि एक उसको संतुलित वातावरण मिल गया, तेज धूप नहीं, तेज आ, मतलब आ, हवा का असर नहीं, तेज ठंडी का असर नहीं, तेज मौसम के बदलाव का कोई असर नहीं, तो नीचे की फसल बहुत अच्छे से ग्रो करेगी और पत्ती वाली सब्जी पूरा जमीन का स्पेस ढक लेगी, तो उससे पानी का एवापोरेशन रुक जाएगा। जो पानी अभी हम डालते हैं खेतों में, थोड़ी देर के बाद में धूप और हवा लगने से उड़ जाता है, ये डालने से पचास परसेंट रुकेगा, नीचे पत्ती वाली सब्जी डालने से तो सत्तर अस्सी परसेंट रुक जाएगा। तो पानी का पूरा उड़ना रुक गया, तो तीस परसेंट पानी में चार पांच फसलें यहाँ पर उगेंगी, मतलब पानी की भारी बचत इस मॉडल में होगी। दूसरी बात, जब हम पत्ती वाली सब्जी लगाएंगे तो पूरा एरिया कवरअप करेगी वो, तो कोई भी खरपतवार निकल के नहीं आएगा, क्योंकि पत्ती वाली सब्जी बो दी आपने, तो घास निकालने का जो खर्चा होता है किसान का वो पूरा बच जाएगा। तीसरा फायदा ये होगा, इसको हम जड़ समेत थोड़ा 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 करके निकालेंगे, तो थोड़ा थोड़ा जब निकालेंगे तो डेली बेसिस पे हमारी इनकम जनरेट होगी। और सेकंड जो है ना, पत्ती वाली सब्जी उखाड़ने से मिट्टी का रूट उखड़ेगा, और रूट उखड़ने से मिट्टी के अंदर जो पोरोसिटी डेवलप होना चाहिए वो हो जाएगा। तो पोरोसिटी भी डेवलप हो गई, हमें बार बार टिलेज करने की जरूरत नहीं है। छोटे किसान खुरपी लेके बार बार मिट्टी को तोड़ते हैं, मिट्टी को तोड़ने से हवा जाती है मिट्टी के अंदर और पौधा सांस लेके ग्रो करता है। हम जड़ समेत ही पौधे को उखाड़ रहे तो मिट्टी हर बार उखड़ रही, तो हमें अलग से तो गुड़ाई करने की कोई जरूरत नहीं है। फिर इसके बाद तीसरी फसल के रूप में जो हमने पोल लगाए हैं, इन्हीं पोलों के लेफ्ट और राइट में लता वाली फसल लगा देंगे। ये लता वाली फसल इसके ऊपर जाके ये जो जाला हम बुन रहे हैं, इस जाले पर फैलने लग जाएगी। तो तीसरी फसल के रूप में हमारी जाले पर एक फसल हो जाएगी। इसी जगह पर हम पंद्रह बाई पंद्रह पे सहजन है, पपीता है या कोई भी एक फ्रूट क्रॉप लगाएंगे, वो फ्रूट क्रॉप इससे सीधा स्ट्रक्चर के ऊपर निकल के जाके फलेगी। तो टॉप फ्लोर पर सबसे तो टॉप फ्लोर पर सबसे ऊपर में हमारी एक फल वाली सब्जी होगी, मतलब फल वाली एक फसल होगी। ये स्ट्रक्चर पर एक लता वाली फसल होगी, इसके नीचे सरफेस पर एक पत्ती वाली सब्जी होगी और इसके नीचे स्पेस पे कंद वाली होगी। मतलब हम मिट्टी के अलग अलग परत का इस्तेमाल कर रहे हैं। जमीन के सरफेस पर पत्ती वाली सब्जी की जड़ें हैं, उसके नीचे हमारी कंद वाली सब्जी की जड़ें हैं, उसके नीचे ये लता वाली सब्जी की जड़ें हैं और उसके नीचे हमारी फल वाली सब्जी की जड़ें हैं। क्योंकि फल वाली सब्जी जो फल वाली जो क्रॉप्स है वो बहुत लंबे समय की होती है, तो उसकी जड़ें बहुत टेप रूट जाती हैं, दो से ढाई फीट। तो दो से ढाई फीट पे जो मिट्टी के पास खाना पानी पड़ा है वो फल वाली फसल को मिलेगा। जो उसके थोड़े और ऊपर पड़ा है दो फीट की हाइट पे, वो पैरेलली ये क्रीपर्स क्रॉप को मिलेगा। जो उसके और ऊपर पड़ा है वो हमारी कंद वाली फसल को मिलेगा और जो बिल्कुल जमीन के सरफेस पे पड़ा है वो पत्ती वाली सब्जी को मिलेगा। तो ऐसे हर एक स्तर पर मिट्टी का हम यूटिलाइजेशन कर रहे हैं और हर एक स्तर पे हम मिट्टी में पड़े खाद और पानी का यूज कर रहे हैं और कम जगह में चार गुना प्रोडक्टिविटी निकाल के खर्चे को चार गुना कम कर रहे हैं। और इस मॉडल के साथ में किसान की आमदनी पूरे साल भर टुकड़े टुकड़े में होती रहती है। आज पूरे भारत का अगर हम अपना एग्रीकल्चर का इकोनॉमिक्स देखें तो साल में मैक्सिमम तीन बार नहीं तो दो बार इनकम होती है एग्रीकल्चर में, एक रबी सीजन में, एक खरीफ सीजन में। इस मॉडल के साथ में पच्चीस दिन के बाद ज्यों आपकी इनकम चालू होगी, रुकेगी नहीं, नॉन स्टॉप जब तक सारी फसलें निकलेंगी। तो क्या होगा, कैश का फ्लो प्रॉपर बना रहेगा, हरदम कुछ ना कुछ रेवेन्यू जनरेट होता रहेगा, उससे हम टूटेंगे नहीं कभी भी।
हर बाजार पर कुछ जाके बेच सकता है।
तो ये एक खासियत है। और छोटी मोटी और खासियत मिलाएं तो देखिए मौसम का जो बदलाव है वो इस मॉडल के असर अंदर कोई असर नहीं डालता।
इसके इसके अतिरिक्त दो और फसल हम यहाँ लेंगे, यहाँ पर ट्राई कर रहे हैं। एक तो इन्होंने कहा कि इसके दोनों तरफ से लत्ता चढ़ाएंगे, तो पोल के बीच में हम एक फसल लेंगे जो कि एक मीटर तक की होती है और जो कि दो तीन साल, चार साल, पाँच साल तक फल सकती है। जैसे कि बैगन है या मिर्च है, टमाटर है या भिंडी है।
भिंडी,
भिंडी है।
तो अब मान लीजिए कि एक लाइन हमने मिर्च का कर दिया है, एक टमाटर का कर दिया है, वो वो भी आता रहेगा।
हाँ हाँ हाँ, भिंडी हो गया। हाँ हाँ
अब बाहर में हमने जो देखा आपने पाँच फीट पे तार दिया है,
जी, हाँ दिया हुआ।
ये बाहर से इसको खींच के बांधा है।
हाँ हाँ
हाँ, तो पाँच फीट मेरा बर्बाद हो गया।
हम्म जी,
तो दोनों तारों के बीच में या तो हम सहजन देंगे या अरहर देंगे या गन्ना देंगे
अरहर देंगे।
पपीता।
या पपीता देंगे, चारों कोने में रहेगा। आप जरा सा इसको थोड़ा ऊपर डाल के दिखा दीजिए, इनको समझ में आ जाएगा।
हाँ हाँ बिल्कुल, डाल
सर पीछे पड़ा
डाला हुआ है।
के बताया, ये डाला डाल के बताया। तो इससे पचास परसेंट फिल्टर हो जाती है।
हाँ,
और इस मॉडल की ये खासियत है कि छोटा किसान जो खेत में खुली धूप में काम नहीं कर पाता, वो इस मॉडल के अंदर पूरा टाइम इसमें काम कर सकता है, क्योंकि ये वातानुकूलित घर बन जाता है।
हम्म।
और गांव की महिलाएं, बहनें जो काम करने खेतों में नहीं जा पाती, वो इस प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट के अंदर आसानी से काम कर सकती हैं।
मतलब आपको ये समझिए कि जो अपर कास्ट की औरतें जो है गरीब भी हैं, तो काम करना चाहती हैं कहीं, वो नहीं जा पाती, इसमें आके काम हम्म।
आराम से आराम से।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।